नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, क्या आपको पता है कि जब एक बार भगवान विष्णु और जलंधर का युद्ध हुआ था, तभी भगवान विष्णु ने जलंधर पर अपना सुदर्शन चक्र का प्रहार किया था और जलंधर का शरीर टुकड़े टुकड़े हो गए थे और सभी ने ये सोचा था कि उसका अंत हो गया और भगवान ने विष्णु भी यही सोचकर वहां से प्रस्थान किया। तभी अचानक जलंधर फिर जिंदा हो गए और पीछे से भगवान विष्णु के वाहन गरुड़ पर हमला किया और उसको वहां से आगे बढ़ने नहीं दिया। तभी भगवान विष्णु ने जलंधर को बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन जलंधर नहीं माना। फिर जलंधर ने भगवान विष्णु को क्षति पहुंचाने की कोशिश की। तभी माता पार्वती बहुत क्रोधित हुई और उन्होंने महाकाली का रूप धारण कर लिया और माता पार्वती महाकाली के रूप में जलंधर से युद्ध करने लगी। तभी माता महाकाली ने प्रथम प्रहार उसके छाती पर किया और इस प्रहार से जलंधर मुरक्षित होया और कुछ समय के लिए स्तब्ध हो गया। लेकिन उसका अंत नहीं हुआ था, क्योंकि उसका अंत तो केवल महादेव के हाथों ही संभव था। क्योंकि जलंधर कोई साधारण असुर नहीं था, वो स्वयं महादेव के तीसरे नेत्र का अशन था। कुछ ही समय के बाद जलंधर फिर जिंदा हुआ और माता महाकाली को युद्ध के लिए चुनौती देने लगा और उसने अपना अस्त्र का आह्वान किया और फिर माता महाकाली ने भी अपना अस्त्र का आह्वान किया और उसका अंत करने के लिए आगे बढ़ी। फिर जलंधर ने भी अपना अस्त्र उठाया और युद्ध करने लिए आगे बढ़े। तभी माता महाकाली ने जलंधर पर अपना अस्त्र का प्रहार किया, लेकिन जलंधर को कुछ भी नहीं हुआ। उसने महाकाली के उस अस्त्र से भी अपनी रक्षा कर ली। तभी महाकाली बहुत क्रोध में आई और जलंधर को एक हाथों से पकड़ा और आसमान में तरफ फ्याका और आसमान से फिर जमीन पर फ्याका और उसको अपने अस्त्र से बांध लिया। लेकिन जलंधर बहुत ही शक्तिशाली था, उसने उस अस्त्र को तोड़कर उस अस्त्र से मुक्ति पा लिया। और माता महाकाली का क्रोध बढ़ता जा रहा था। तभी फिर माता महाकाली ने अपना अस्त्र उठाया और जलंधर पर प्रहार किया और उसका भुजा उसके तन से बिलक कर दिया और अपना आकार बढ़ाया और जलंधर को निकलकर अपने भीतर समाहित कर लिया। माता महाकाली ने उसको निकल तो लिया, लेकिन उसका अंत अभी भी नहीं हुआ था, क्योंकि उसका अंत महादेव के हाथों ही संभव था और वो माता महाकाली के भीतर से भी बाहर निकल आया। और तभी सभी ने सोचा कि इसका अंत महादेव के हाथों ही संभव है और कोई इसका अंत नहीं कर सकते हैं। तभी स्वयं महादेव जलंधर से युद्ध करने लिए आए। तो दोस्तों, इसके आगे क्या हुआ जाने के लिए कमेंट बॉक्स में पार्ट टू जरूर लिखिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल नया वीडियो के साथ। अभी के लिए आप सभी को हर हर महादेव।